हेलो स्टूडेंट्स, आज यहाँ पे मैं एरिया अंडर द कर्व का एक फैंटास्टिक प्रॉब्लम डिस्कस करूँगा, जो देखने में थोड़ा सा डरावना है, बट मुझे लगता है कि आप बगैर पेन चलाए इसका आंसर कर सकते हैं। अगर आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग है तो आप ऐसे क्वेश्चन का आंसर तुरंत कर पाओगे। तो यहाँ क्वेश्चन एक बार मैं डिस्कस करता हूँ। आपके पास कोई एक फंक्शन है f x equals modulus x minus one into signum x minus one, और दूसरा फंक्शन आपके पास एक एलिप्स है जी एक्स, जो कि कुछ इस प्रकार से है nine x square upon sixty four plus four y square upon twenty five equals one divided by pi. तो यहाँ पे आपके पास एफ एक्स फंक्शन था और ये जी एक्स है, और ऐसा इन्होंने कह रखा है कि जो एफ एक्स फंक्शन है वो जी एक्स कर्व को दो एरिया में डिवाइड करता है, एक एरिया ए वन है और दूसरा एरिया ए टू है। मीन्स जी एक्स के ग्राफ को एफ एक्स दो एरिया में बांटता है, एक सेगमेंट का एरिया ए टू है और एक का ए वन है। और ये दिया हुआ है कि ए टू ए वन से बड़ा है, तो ए वन और ए टू की इंडिविजुअल वैल्यूज बतानी है। तो भाई कैसे अप्रोच किया जाए यहाँ पे? सबसे पहले एलिप्स को एक स्टैंडर्ड एलिप्स के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेता हूं मैं। तो ये एक्स स्क्वायर अपॉन यहाँ पे नाइन पाई होता, यानी इसको लिख सकते हैं eight upon three root pi इस पूरे का square plus y square upon five upon two root pi इस पूरे का स्क्वायर इक्वल्स वन। यानी अगर मैं इस एलिप्स के एरिया की बात करूं तो एलिप्स का एरिया ये होगा पाई ए इंटू बी, यानी eight upon this into five upon two root pi. तो भाई ये सब कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी यहां से जो टोटल एरिया आएगा वो ट्वेंटी अपॉन थ्री के इक्वल होगा। अब थोड़ा सा ग्राफ बना के देखते हैं कि एफ एक्स किस तरीके से इसको डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो यानी इस एलिप्स का ग्राफ बनाएंगे। तो भाई यहां पे अगर मैं एलिप्स का ग्राफ बनाऊं, ये अपनी एलिप्स है यानी ये वाला पॉइंट क्या था, eight upon three root pi comma zero. इसी प्रकार से ये वाला पॉइंट तुम लिख सकते हो minus eight upon three root pi comma zero, और ये वाले पॉइंट भी आप मेंशन कर सकते हैं zero comma five upon two root pi. यानी ये सारी वैल्यू जो भी लिखी गई हैं एक से बड़ी रहेंगी, बस इतना हमें पता करना था इसमें। अब अगर मैं एफ एक्स फंक्शन का ग्राफ बनाऊं तो वहां पे सिग्नम भी लिखा, लिखा हुआ था, यानी ऐसा कुछ था एफ एक्स में modulus x minus one signum x minus one. तो भाई x इक्वल टू वन पे तो सिग्नम की वैल्यू जीरो होगी, और अगर x एक से बड़ा होता है तो ये function simply modulus x minus one हो जाएगा। यानी x अगर एक से बड़ा है तो मॉड x भी x ही रहेगा, यानी x minus one वाली मैंने लाइन बना ली। और अगर x एक से छोटा होगा तो सिग्नम की वैल्यू माइनस एक हो जाएगी, यानी एफ एक्स क्या बन जाएगा, वन माइनस मॉडुलस एक्स। तो आप वन माइनस मॉडुलस एक्स अगर बनाते हो तो देखो भाई माइनस मॉड एक्स ऐसा कुछ बनेगा, और वन प्लस मॉड एक्स का मतलब ये graph one unit upward shift हो जाएगा, ऐसा कुछ बनेगा। तो यानी वन माइनस मॉड एक्स बनाना है अगर एक्स एक से छोटा है, ये इस तरीके से। तो इसमें ऐसा इन्होंने कहा है कि ये वाला ग्राफ इसको दो एरिया में डिवाइड करता है, यानी अगर इस टोटल को जो मैं यहां पे कलर कर रहा हूं, ये वाला रीजन, ये पूरा, ये वाला, इसको अगर मैं ए वन मान लूं तो दूसरा अपने आप क्या बन जाएगा, ए टू बन जाएगा, ये पूरा ए टू बन जाएगा। यानी जो टोटल एरिया तुमने लिखा हुआ है ए, ये A one plus A two का सम है। तो तुम्हें भाई एक संबंध तो ए वन और ए टू में पता है कि इनका सम ट्वेंटी अपॉन थ्री के इक्वल है। एक और रिलेशन निकालना पड़ेगा। अच्छा, एक और रिलेशन निकालेंगे कैसे? अगर मैं इस छोटे से सेगमेंट के एरिया को, ये वाला जो दिख रहा है, इसको अगर मैं के मान लूं, यहां से यहां तक का ये पूरा एरिया, तो आप ग्राफ की सिमेट्री से कह सकते हो कि ये वाला एरिया भी के के बराबर होगा, ये वाला एरिया भी किसके इक्वल रहेगा, के के इक्वल रहेगा।
यानी अब अगर मैं ए टू एरिया कैलकुलेट करूं, ए टू एरिया, तो ए टू में कैसे निकाल सकता हूं? देखो भाई ए टू एरिया जो होगा वो इस ट्रायंगल का एरिया, ये के और ये सारा कुछ ऐड होगा उसमें, यानी ए टू में क्या होगा, ये हाफ एलिप्स का एरिया पहले मैं निकाल लेता हूं। तो टोटल तो ट्वेंटी बाई थ्री था, तो आधे एलिप्स का एरिया दस बटे तीन होगा। आधे एलिप्स के एरिया में से मैंने के माइनस कर दिया, तो अब इतना बचा हुआ एरिया मुझे मिल गया ये वाला, और इसी में कितना और ऐड करेंगे, प्लस के, ये वाला एरिया ऐड करेंगे, प्लस और इस ट्रायंगल का एरिया ऐड करेंगे, तब जाके मुझे ए टू मिल पाएगा। तो भाई ये वाला पॉइंट वन कॉमा जीरो था, ये वाला पॉइंट भी one comma zero, minus one comma zero है, और ये क्या है, जीरो कॉमा वन है। तो इस ट्रायंगल का एरिया आप तुरंत बता पाएंगे, क्योंकि ये जीरो कॉमा एक था, ये एक कॉमा जीरो, ये माइनस एक कॉमा जीरो है, तो बेस का लेंथ कितना आ गया, दो आ गया। यानी ट्रायंगल का area half base into height आप करोगे तो प्लस हाफ बेस का लेंथ है दो और हाइट है एक, यानी ए टू जो एरिया आया ये तो कट गया। यानी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त प्रॉब्लम आप देख सकते हैं। आ, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन वगैरह निकालने में लग जाएंगे तो बहुत मेहनत बढ़ जाएगी ऐसे में। यानी सब कट गया यहाँ से, तो यहाँ से आया thirteen divided by three. A two की वैल्यू थर्टीन डिवाइडेड बाई थ्री आई, तो आप इस इक्वेशन से, इस समीकरण से ए वन की वैल्यू निकाल सकते हैं। ए वन की वैल्यू आएगी सेवन डिवाइडेड बाई थ्री। तो इस तरीके से आपने ए वन और ए टू की इंडिविजुअल एरिया को कैलकुलेट किया। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you.